अर्चना योगा यत्म संस्तान चो पिछले 19 वर्षों से दली समेत देश के अनेक राज्यों के अंतरगत स्कूलों, कॉलेजों विश्विद्यालों के अलावा, सेना केजवानी सरकारी, गैर सरकारी संगटनों, कॉलोनियों वो गाउं में नई शुलक योग सिखाने, सैमिना, शेविर प्रदर्शनी, आधी, आयुजित, करती हुए देश के कोने कोने में योग वप्राकरतिक चिकट्सा को पढ़ाने, दिखाने के साथ साथ यह भी कारे कर होने की जरुद है, कि अब योग को हर स्थर तक कैसे फैलाया वह पहुंचाया जा सके, इस विश्य पर घंबीरता पूर्वक विचार करके, इसे क्रियानित्व करने हे तू, इस देश के में मग समर्पित, इस प्रकार की पहल अर्चना योगयतन की द्वारा, इसने करनी हैं और प्राक्रतिक चिकिस्या का योग प्रेमी लोग हैं, इन्होंने सब लोगों ने अर्चना योगातन के तहट दो साल का डिप्लमा कोर्स करने के बाद प्राक्रतिक चिकिस्या को योग में, अपने अपने इस तर पर सभी लोग अपने घरों में, चाहे अपने क्लेनिक रूप में चाहे पार्क में चाहे किसी भी हास्पिटल के साथ जूड़ करके प्राकरतिक चिकेसा और योग के मादियम से जन सेवा कर रहे हैं और हमारा उद्देश ही है कि सब लोग जो काम कर रहे हैं उनके काम करने में लोगों को क्या उधारणा है प्राकरतिक चिकेसा के प काम कर रही है माननी प्रदान मंत्री जी ने योग दिवस के दौरा पूरे विश्व में योग को प्रसारित किया लेकिन आज भी हम देख रहे हैं कि ब्यवारिक रुप से है कि गाउं में च्छोटे शैरों में आज भी योग और प्राक्तिक किसे कर लोग नहीं जानते तो हमा कारी टीम हैं बढ़े अवी छोटे स्थर से हम लोगों में इस तरह के मीटिंग हम लोग अंतरास्ट्रिय राष्ट्रिय स्थर पर भी करेंगे सर्कार चहा कर भी यह काम में कर सकती है क्योंकि भारत इतना विशाल देश है अरचना योगायत्न के पास अनुभवी योग प्र संगोश्टी के दौरान संस्थान की अध्यक्षा श्रीमती सुधा दास जी भी उपस्तित थी